हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका krishi kranti के इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे आपको ICAR PG और PhD का एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। अब फाइनली आपका एडमिट कार्ड ICAR NTA की ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड कर दिया गया है। ICAR PG और PhD के ऑप्शंस यहाँ पे ऐड हो चुके हैं एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के। तो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। आपके एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड की सहायता से आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आप अपना एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड जैसे आप एंटर करेंगे, then उसके बाद ये सिक्योरिटी पिन जो आपका फ्लैश हो रहा है इसको आपको एंटर कर देना है। Then sign in पे क्लिक करेंगे तो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। आइए हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं। जैसे ही आप साइन इन करेंगे तो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। इसके बाद आपको प्रिंट कर लेना है इस एडमिट कार्ड को और उसके बाद हम देखने वाले हैं कौन-कौन सी डिटेल्स आपको फिल करनी है और एग्जामिनेशन में क्या लेके जाना है। सेल्फ डिक्लेरेशन में यहाँ पे अपना नाम और यहाँ पे अपना एड्रेस लिख देना है। इसके अलावा अगर आप नॉर्मल हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है आपको, कफ फीवर ये सभी, तो इसको एज it is छोड़ देना है, यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। और यहाँ पे सी नंबर वाले पे आपको बस यस टिक कर देना है, बाकी कुछ भी नहीं करना है। कैंडिडेट फ़ोटो जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में लगाया था वो फ़ोटो यहाँ पे आपको चिपका देना है। इसके बाद कैंडिडेट लेफ्ट थंब इंप्रेशन, आपका जो थंब इंप्रेशन है लेफ्ट हैंड का, चाहे बॉयज़ हो या गर्ल्स हो, यहाँ पे आपको लगा देना है। उसके बाद कैंडिडेट सिग्नेचर, ये आपको तब करना है जब आप एग्जामिनेशन सेंटर में हो, उसके पहले आपको नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे बताया गया है प्रेजेंस ऑफ इन्विजिलेटर ओनली। जब आप कंप्यूटर के सामने बैठ जाएंगे तब यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है। फ़ोटो और आपका लेफ्ट थंब का इंप्रेशन ये पहले से आपको लगा के जाना है। आगे यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, इसको आपको अच्छे से पढ़ लेना है। जो मेन पेज है आपका एटलीस्ट यहाँ तक ये ज़रूर होना चाहिए आपके एडमिट कार्ड में। इंस्ट्रक्शंस वाला पेज अगर आप चाहते हैं तो प्रिंट करवाएं, अदरवाइज़ इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो ब्लैक एंड वाइट में करवाएं, आप चाहें कलर में करवाएं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। कौन-कौन सी चीज़ें आपको लेके जानी है यहाँ पे बताया गया है। वाटर बॉटल है, हैंड सैनिटाइज़र है, बॉल पॉइंट पेन है, उसके बाद एडमिट कार्ड, सेल्फ डिक्लेरेशन जो हमने देखा था ऊपर। इसके अलावा आपका क्लियर पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, ठीक है, यहाँ पे एडिशनल पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो बताया गया अटेंडेंस शीट में लगाने के लिए, ओरिजिनल वैलिड आईडी प्रूफ और मास्क और ग्लव्स। चार चीज़ें आप ध्यान में रख लें, कौन-कौन सी। पहला एडमिट कार्ड, दूसरा आपका फ़ोटो, तीसरा आपका वैलिड आईडी और चौथा आपका मास्क। चार चीज़ें आपके पास होनी चाहिए जब आप एग्जामिनेशन देने जा रहे हों। इसके अलावा जो भी चीज़ें हैं वो एडिशनल है, आप चाहें तो वाटर बॉटल, हैंड सैनिटाइज़र लेके जा सकते हैं, अदरवाइज़ इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। एडमिट कार्ड के आपको एक से ज़्यादा प्रिंट ले लेने हैं क्योंकि बाद में आपको हो सकता है डाउनलोड करने का ऑप्शन ना मिले, तो एक से ज़्यादा एडमिट कार्ड आप अपने पास रखें। इसका ज़ेरॉक्स कॉपी, फ़ोटो कॉपी अपने पास दो तीन करा के रखें, जिससे कोई भी प्रॉब्लम फ्यूचर में ना हो। तो I hope इस वीडियो से आपको एक क्लियर आइडिया लग गया होगा कि एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है और कौन-कौन सी चीज़ें हमें एग्जामिनेशन सेंटर में लेके जाना है और सेल्फ डिक्लेरेशन अंडरटेकिंग कैसे फिल करना है। तो दोस्तों मिलता हूँ मैं आपको किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें krishi kranti YouTube channel Sachit Anand के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।